Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्कॉटलैंड और नीदरलैंड के बीच होने वाले ट्राई सीरीज के पहले मैच के बारे में। कल की तरह इस मैच के लिए भी काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट थी कि भाई ये वाला मैच भी काफ़ी अच्छा है और आरसीबी और सीएसके का मैच में थोड़े बारिश के भी चांस है, तो वो मैच नहीं मान के चलो स्टार्ट होता है तो हम इस मैच में भी अच्छा कमा सकें, इस तरीके की चीज़ें हमें बताओ और कौन-कौन प्लेयर खेलेंगे, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। और देखिए कोशिश हमारी कल की तरह ही रहेगी, जैसे इंग्लैंड और पाकिस्तान वाले मैच में आईपीएल के अलावा हमने मैच कवर किया और कवर ही नहीं किया बल्कि आप सभी को बड़े अच्छे तरीके से बहुत बड़े पॉइंटों के मार्जिन से मैंने विन भी करवाया और खुद ने भी विन किया था। 25 लाख के समथिंग मैंने विनिंग की थी, जो मैंने आपको आईपीएल के अंदर भी दिखाई थी। जो लोग मेरी वीडियोस को देखते हैं उन्होंने देखी भी होगी। लेकिन अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं, जो स्कॉटलैंड और नीदरलैंड का ये मैच होगा, मैच काफ़ी अच्छा है, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तीन कंट्री इस सीरीज के अंदर खेलेगी, ट्राई सीरीज है ये, जिसके पांच टी ट्वेंटी मैच होंगे और सारे मैच नीदरलैंड के अंदर खेले जाएंगे। पहला मैच स्कॉटलैंड और जो है नीदरलैंड का रहने वाला है। मैच बहुत अच्छा है, बस आपको जो है ना थोड़ा समझना है गेम को, कौन-कौन से प्लेयर दोनों टीमों की तरफ से खेलेंगे, जिस वेन्यू पे ये मैच होगा वेन्यू पे किस तरीके के प्लेयर चलते हैं, बॉलिंग में फास्ट बॉलर अच्छा करते हैं, स्पिनर अच्छा करते हैं या मतलब बैट्समैन ज़्यादा अच्छा करते हैं, मैं सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। वीडियो हो सकता है थोड़ी लंबी हो क्योंकि दोनों टीमों का ये पहला मैच है, बट मैं ट्राई ये करूंगा कि लंबी भी ना हो और आपको आसानी से सही तरीके से समझ में भी आ जाए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिन लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना। रीज़न बड़ा सिंपल है, मैच की फाइनल जो टीम होगी वो टेलीग्राम चैनल पे आने वाली है। वीडियो में जो है ना मैं सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ मैच से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है। और टेलीग्राम की अगर मैं बात करता हूँ ना, देखिए आपको स्क्रीन पे मेरी ये विनिंग नज़र आ रही होगी जो पच्चीस लाख उन्यासी हज़ार रुपये की विनिंग है और ये उसी टीम से विनिंग है जो मैंने कल आप सबको टेलीग्राम चैनल पे दी थी। अब देखिए जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं ना उन सबको तो मालूम है, जो नहीं जुड़े हुए हैं उनके लिए ये चीज़ नहीं रहने वाली है। तो कमेंट में भी मैंने लिंक दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दिया हुआ है। और इन्वेस्टमेंट के मामले में मेरे से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कोई नहीं कर सकता है, चाहे आप मुझसे लिखा के ले लो, मैं इतनी और गारंटी देता हूँ। तो अब अब क्या ही ज़्यादा बोले, मैंने जो चीज़ें मेरे बारे में थी वो बता दी है। अब हम मैच के बारे में बात करते हैं। लेकिन देखिए आप सब के लिए एक अदर मैच में कवर कर रहा हूँ, वरना मुझे क्या ज़रूरत है ऐसे मैचेस कवर करने की जहाँ पे आईपीएल पहले से हो और कितना बड़ा मैच हो, लेकिन लोगों के रिक्वेस्ट आए, लोगों का मैसेज आए तो फिर कवर करना पड़ता है। अगर आपकी बात मैं नहीं मानूंगा तो फिर मेरा चैनल खोलने का मतलब नहीं बनता है। लेकिन अगर आप मेरी बात नहीं मानोगे तो मेरा भी मन नहीं करेगा कि यार मैं आगे वीडियोस बनाऊं। तो लाइक जरूर कर देना जो वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है।
उम्मीद करता हूं आपने लाइक कर दिया होगा। बात करते इस मैच के बारे में, मैं आपको पहली मोटी मोटी चीज़ें बता चुका हूं कि पांच टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज होगी, तीन कंट्री इस सीरीज में शामिल है, दो तो ये हो गई, तीसरी आयरलैंड होगी। पूरे मैचेस नीदरलैंड के होम ग्राउंड पर रहने वाले हैं, तो नीदरलैंड की जो टीम है ना उसके एडवांटेज सीरीज जीतने के थोड़े ज़्यादा रहेंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी उसके अलावा लाइव अगर इस मैच को देखना चाहते हो तो फैन कोड पे ये लाइव मैच आएगा, साढ़े आठ बजे मैच स्टार्ट होगा। क्लाउडी वेदर थोड़ा बहुत रहेगा, मतलब बारिश होगी, ये सॉरी बारिश नहीं होगी, मोस्ट लाइकली आपको मैच देखने को मिलेगा। क्लाउडी वेदर है लेकिन मैच होगा, ये आप ध्यान रख के चलना, ठीक है। तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ऐसा इंटर बारिश नहीं करेगी कि बीच में मैच फंस जाए, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। और बाकी देखिए बारिश का कोई क्या ही कर सकता है, मैं गूगल का जो वेदर रिपोर्ट होता है ना उसके हिसाब से आपको बता रहा हूँ। हाँ क्लाउडी वेदर है वो, उसमें मैं कोई आपको मना ही नहीं कर रहा हूँ, बट बारिश के चांस थोड़े कम है। देखिए यहाँ पे जो मैचेस खेले गए ना, एक ही मैच हुआ है और वो भी वुमेन्स का हुआ है। वुमेन्स के मैचेस में और मेंस के मैचेस में हालांकि बहुत अंतर होता है, लेकिन फिर भी आपको एक थोड़ा सा कैलकुलेशन निकालने में आसानी होगी कि जब वुमेन्स के मैचेस में 180 प्लस का स्कोर हो रहा है तो आप उम्मीद लगा सकते हो कि मेंस के मैच में क्या होगा। ओवरऑल ये एक ऐसा विकेट है जहां बैटिंग काफ़ी अच्छी होती है। आप चाहे स्कॉटलैंड बैटिंग करे या नीदरलैंड बैटिंग करे, आपको टीम जो बनानी है वो बैटिंग के बेस पे बनानी है, ठीक है। बस ये है कि थोड़ी सी नीदरलैंड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो कोशिश ये करना कि नीदरलैंड के विनिंग के बेस पे टीम हो, ताकि आप आसानी से जीत जाओगे, ठीक है। क्योंकि जो टीम स्ट्रॉन्ग होती है अगर आप उसके फेवर में टीम बनाते हो तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप जीतते हो। बात करी जाए कौन कौन खेलेगा और कब वो बैटिंग करेगा, वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो पहले हम बात करते हैं नीदरलैंड होम टीम के बारे में। तो यहाँ से मैक्स और डाउट और लेविट ओपन करेंगे। लेविट ने नेपाल टी ट्राई सीरीज में जो झंडे गाड़े थे ना भाई, किसी भी प्लेयर ने जो ये नीदरलैंड के प्लेयर खेले थे उस सीरीज में, किसी ने भी वो काम नहीं किया था। लेविट इनकी टीम से, मैं ये और बता दूं आपको, सबसे तगड़ा हिटर है, बहुत शानदार प्लेयर है और साथ ही में बॉलिंग बैकअप भी देगा। अब तो हालांकि इसका सिलेक्शन उतना कम नहीं है, बट फिर भी मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं, पूरी दुनिया का कैप्टन बस डे लीडे या साइब्रेंट एंगल ब्रेच रहेगा, लेकिन अगर आप रिस्क ले सकते हो, लेविट एक सबसे तगड़ा और सबसे शानदार जो है हिटर है टीम का, और साथ में बॉलिंग बैकअप भी होगा। तो ओवरऑल सबसे सेफ कैप्टन साहिब ये क्या नाम है आपका बस डे लीडे, लेकिन जो रिस्क ले सकते हैं उनके लिए लेविट, ठीक है। तीन बार इसलिए बोला हूं क्योंकि डिजर्व करता है ये कैप्टनसी में और पूरा मौका है इसके पास, और साथ में ये बैटिंग विकेट है, और तीसरी चौथी चीज ये होम ग्राउंड भी इसका है, तो आप समझदार हो इतना सा। तो उसके बाद Vikramjit Singh, Sybrand Engelbrecht, Scott Edward, Teja Nidamanuru, Bas de Leede, Aryan Dutt, Fred Klaasen, Logan van Beek और पॉल वैन मर्करीन। ये लगभग फाइनल है, बहुत ही कम चांस है।
बहुत कम चांस है कि इनके अलावा कोई प्लेयर खेलेगा। हाँ अगर खेलता है ना तो उस केस में ये जो बचे बेंच के प्लेयर है इनमें से कोई आएगा, है ना। तो इनमें प्लेयर देखोगे तो किंगमा है, प्राइंगल और वस्टे बेरेसी है। बेरेसी को ये ज़्यादा रोल इंपॉर्टेंट अदा करते नहीं है। प्राइंगल की बात की जाए, स्लो विकेट अगर होता है तो खेल सकता है, लेकिन उसके चांस कम है। और विविंग किंगमा से अच्छे ऑलरेडी इनके पास जो है ना पेसर्स अवेलेबल है, तो बहुत कम चांस है कि इनके लाइनअप में कोई चेंज होगा। देखिए क्लासेन, लोगान वेनबिक और आर्यन दत्त। आर्यन दत्त हालांकि कम करता है पावर प्ले में बॉलिंग, लेकिन अगर सामने लेफ्टी अवेलेबल है ना तो वो कंफर्म बॉलिंग करेगा। डेथ ओवर्स की बात की जाए, लोगान वेनबिक 101% आएगा। उसके साथ साथ फ्रेड क्लासेन भी आ सकता है, या क्लासेन के अलावा पोलवेन मैक्रीन भी आ सकता है। वैसे चांस थोड़े क्लासेन के ज़्यादा है, लेकिन अभी नेपाल ट्राई सीरीज में क्लासेन को डेथ में नहीं देखे, बल्कि मिडल में इनके ओवर करवा रहे थे। तो मेरे हिसाब से, मेरे देखिए जहां तक मेरा आइडिया है ना, वेनबिक तो कंफर्म आएगा, इनके साथ क्लासेन के थोड़े ज़्यादा चांस है, लेकिन उसके अलावा वेन मर्क्रीन भी आ सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड कैसा है, इस वेन्यू पे कैसा रिकॉर्ड है और ये क्या नाम है, इस टीम के अगेंस्ट कैसा रिकॉर्ड है, ठीक है। सबसे पहले, और फॉर्म भी आ जाएगी इसी के अंदर। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे मैक्स और डॉट के बारे में। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ठीक है, मतलब कुछ ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, बस ओपनर प्लेयर है, बैटिंग थोड़ा सा अच्छी रहेगी यहाँ पे, मैं सजेस्ट करूंगा आप इनको ले सकते हो। स्कॉटलैंड के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, बस थोड़ा सा होम एडवांटेज होने के कारण ये इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले हैं। वेन्यू पे इंटरनेशनल लेवल में कोई मैच इन्होंने नहीं खेला है। लेविट की बात की जाए, ठीक ठाक रिसेंट फॉर्म है और ट्राई सीरीज में इन्होंने झंडे गाड़े थे, मैं आपको बता दूं, आप जाके काम कर सकते हो, सर्च कर लेना नेपाल वर्सेस नीदरलैंड मैच, आपको पता लग जाएगा। बाकी स्कॉटलैंड के अगेंस्ट ये बंदा पहला मैच खेलेगा। विक्रमाजीत सिंह एक हिट और मिस टाइप वाला प्लेयर है, या मोस्ट ऑफ द टाइम तो फ्लॉप ही रहता है, बट फिर भी जब चलता है ना तो बहुत बड़ी इनिंग खेलता है। तो ग्रैंड लीग वगैरह में आप इनको ट्राई कर सकते हो, बड़े आसानी से आपके ग्रैंड लीग के कैप्टन भी बनेंगे। साइब्रेंड की बात करी जाए, बस डे लीडी से भी बढ़िया प्लेयर है भाई ये, बस डे लीडी जो इनका सबसे टॉप क्लास मतलब बोला जाए ना तो कैप्टनसी का चॉइस बोला जाता है उसका बस डे लीडी को। लेकिन बंदे ने जो इनिंग्स खेली है ना हर टीम के अगेंस्ट, चाहे छोटी टीम हो चाहे बड़ी टीम हो, आपको पता हो एशिया कप के अंदर, सॉरी वर्ल्ड कप के अंदर कितनी बड़ी बढ़िया बढ़िया इनिंग इन्होंने खेली थी। अभी ये श्रीलंका के अगेंस्ट देखा था आपने, बहुत तगड़ी इनिंग्स बंदे ने खेली थी। तो और वही नहीं, नेपाल ट्राई सीरीज में देख लो, मस्ट नीडेड प्लेयर है, चाहे फ्लॉप ही क्यों ना हो जाए, लेकिन टीम में जरूर लेना है। अब यहाँ से ये चार प्लेयरों में एक दो तीन, ये तीन प्लेयर स्मॉल लीग के प्लेयर है। उसके बाद यहाँ पे और भी प्लेयर है। स्कॉट एडवर्ड की बात की जाए, विकेट कीपिंग में अगर आप देखोगे ना तो वहाँ पे भी अच्छे प्लेयर अवेलेबल है, यहाँ पे भी अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। तो ये लक फैक्टर का कॉल होगा, बाकी मैं जब टीम बनाऊंगा आपको बता दूंगा। एडवर्ड बाकी ये है कि अच्छा प्लेयर है, ठीक है, शानदार प्लेयर है और टी ट्वेंटी मैच है तो अच्छी हिटिंग भी आपको देने वाला है। और ओडीआई में तो फिर इनको लेना ही है बस। लेकिन ये टी ट्वेंटी है तो आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि सामने वाले से भी अच्छा विकेट कीपर अवेलेबल है। तेजा निदामानुरु ग्रैंड लीग में ट्राई करना। बस लीड बस डे लीडर की बात की जाए, रिसेंट फॉर्म काफ़ी ठीक ठाक है और इन्होंने अगेंस्ट में भी मैचेस खेले, वहाँ भी इनका अच्छा रिकॉर्ड है।
बस इनका सबसे बड़ा फायदा पता क्या होता है, ये डेथ ओवर्स में आते हैं और वहाँ तो फिर विकेट जाते ही जाते हैं। आर्यन दत्त हैं, पहला मैच खेलेंगे, लेकिन रिसेंट फॉर्म बंदे की बड़ी गजब चल रही है। वहीं फ्रेड क्लासन की भी रिसेंट फॉर्म शानदार है और वेन्यू पे इनका भी जो है ना पहला मैच, वेन्यू पे तो लगभग सबका ही पहला मैच है, ठीक है। और इनके अगेंस्ट की बात की जाए तो पांच मैच में तीन विकेट है। देन उसके बाद लोगान वैन बीक का पहला मैच होगा। मैक्रीन ने मैचेस खेले हुए जिसमें तीन विकेट है पिछले पांच मैच में। पहले जो है ना नीदरलैंड उतनी स्ट्रांग नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब जो नीदरलैंड की टीम है ना वो आयरलैंड जैसी टीम को भी बीट कर सकती है। पहले कमजोर टीम थी, बड़े बड़े प्लेयर नहीं थे, अब तो यार बड़े गजब लेवल के प्लेयर हैं इनके पास, तो अब जो है मामला थोड़ा अलग है। उसके बाद और भी प्लेयर है इनके पास, विविन किंगमा और वेस्ले बेरेसी। अब आती है सेकंड टीम स्कॉटलैंड, तो बड़ी अच्छी टीम है ये भी, और ये भी टीम इंप्रूवमेंट इनमें भी काफ़ी हुआ है। पहले ये भी टीम काफ़ी ख़राब थी, ये बड़ी ये जो कई टीमें हैं ना, जैसे जिम्बाब्वे इतनी बुरी टीम थी पहले कि कोई भी टीम है ना इनको बड़े आसानी से हरा देती थी, लेकिन अब हरा के दिखा दो। ऐसे स्कॉटलैंड थी, स्कॉटलैंड भी बहुत बुरी थी, मतलब कुछ था ही नहीं इनके पास, ये भी हार जाते थे। ऐसे नीदरलैंड की थी, ऐसे नेपाल की थी। ये कुछ टीमें जिन्होंने इतना तगड़ा इंप्रूवमेंट किया है ना कि इनको बीट करना बड़ा मुश्किल हो चुका है, कोई भी टीम हो चाहे सामने वाली। जैसे अफगानिस्तान को ले लो, पहले कैसे टीम थी, अब देख लो अफगानिस्तान के आगे हवा जो है टाइट हो जाती है सबकी। बहुत इंप्रूवमेंट हुआ है टीमों के अंदर, तो ये भी काफ़ी अच्छी टीमें हैं और आपको मुकाबला जो है ना वो बड़ा अच्छा देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ से जॉर्ज मुंसी और ब्रेंडन मैकमुलेन ओपन करते हुए नजर आएंगे। टीयर जो है वन डाउन आएंगे, बैरिंगटन सेकंड डाउन, फिर उसके बाद मिचेल लिस्क, जैक जर्विस है। जर्विस आपको एक बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस दिखाएगा क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा। उसके बाद यहाँ पे क्रिस ग्रीव्स है, मार्क वट है, सफियान शरीफ, ब्रेडली करी और सोल है। देखिए यहाँ पे क्योंकि जॉर्ज मुंसी लेफ्टी है, अवेलेबल है, वो भी पावर प्ले में ये, ये सॉरी ओपन करेगा, तो आर्यन दत्त आपको वहाँ से पावर प्ले में बॉलिंग करता हुआ नजर आ सकता है। बाकी ये अगर बात की जाए इनके बॉलिंग अटैक की कि कितने इनके मेन बॉलर है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मेन बॉलर इनके पास काफ़ी ज़्यादा है, इनका फिक्स नहीं है कि कौन कितने ओवर करेगा, क्योंकि इनके बॉलर अगर आप देखोगे ना तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ प्लेयर है। अब नौ में किसका आप बताओगे कौन कितने ओवर करेगा, तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है इसी कंडीशन में। बट फिर भी मैं आपको ये बता देता हूँ, चार ओवर जिसके चांस ज़्यादा है ना वो कौन प्लेयर है। तो जिनके चार ओवर ज़्यादा चांस है उसमें ब्रैडली करी कंफर्म, लगभग कंफर्म मान के चलो। उसके अलावा जैक जर्विस, ये दो और एक क्रिस सोल, शफियान शरीफ भी है लेकिन कंफर्म नहीं कह सकता हूँ मैं, ठीक है। तो ये हो गए इनके प्लेइंग इलेवन वगैरह। अब बात करते हैं इनके पावर प्ले और डेथ ओवर्स की। सोल पावर प्ले में शरीफ के साथ आएंगे और क्रैली जो है डेथ ओवर्स में जर्विस या क्रिस सोल के साथ आएंगे। और इनके और भी बेंच के प्लेयर हैं जिसमें देखिए मैथ्यू क्रॉस में भी खेल ले लेकिन थोड़े चांस कम है। बाकी देखिए चार्ली टीयर और स्कॉट एडवर्ड में, स्कॉट एडवर्ड वैसे ज़्यादा इफेक्टिव प्लेयर है, लेकिन चार्ली एडवर्ड एक ऐसा प्लेयर है जो बड़ा तेज खेलता है और ऐसा नहीं कि आउट हो जाता है, तेज खेलता है तो रन भी मारता है। अभी इनकी भी एक कोई सीरीज आई थी, अब मुझे ये नहीं पता है कि किसके अगेंस्ट थी, लेकिन बंदे ने एक बहुत तगड़ी इनिंग्स खेली थी, इसीलिए मैं इनको सजेस्ट करूंगा कंपेरिजन टू स्कॉट एडवर्ड। हाँ ये है कि अगर स्कॉट एडवर्ड की टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर वो भी अच्छा प्लेयर है, ठीक है। तो ये हो गई इनकी प्लेइंग इलेवन वगैरह। बात करते हैं पावर प्ले डेथ हो ही चुका है। आप प्लेयरों की रिसेंट फॉर्म और साथ ही प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं कि नीदरलैंड के अगेंस्ट किसने क्या किया है। तो जॉर्ज मुंशी की बात करी जाए, काफ़ी अच्छी रिसेंट फॉर्म है और अगर नीदरलैंड के अगेंस्ट देखोगे तो उनका रिकॉर्ड भी बड़ा गजब है। 127 रन के भी इन्होंने इनिंग खेली हुई है और अच्छा प्लेयर है, जब भी इनिंग खेलेगा बड़ी तो बहुत शानदार इनिंग खेलता है और ऐसा भी नहीं कि आउट भी होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, अच्छा प्लेयर है। मतलब आप ये है कि स्मॉल लीग में आप इनको ले सकते हो, ड्रॉप करने वाला प्लेयर ये नहीं है। उसके बाद ब्रेंडन मैकमुलेन है, भाई ये प्लेयर बहुत शानदार है, लेकिन अभी रिसेंट की कोई सीरीज जो आई थी ना, ना तो बॉलिंग कर रहा था और बैटिंग में भी इतनी बुरी फॉर्म में था, मतलब इनकी पिछली सीरीज के कारण इनसे विश्वास उठ गया है कि यार इनको ले, ले भी या ना ले, वरना ये प्लेयर मेरी टीम का कैप्टन हुआ करता था। लेकिन वही बात है ना, जब प्लेयरों को मौका नहीं दिया जाता है पूरे अच्छे तरीके से तो वो भी क्या करेंगे। अब एक प्लेयर जो ओपन कर रहा हो, जो बॉलिंग कर रहा हो, इससे बढ़िया कोई कैप्टन हो सकता है? सुनील नारायण का जब केकेआर का मैच होता है उससे बढ़िया कोई कैप्टन होता है? नहीं होता है ना। ऐसे यहाँ पे ही है, लेकिन इनका हौसला टूट चुका है। बैटिंग में फ्लॉप हो जाते हैं, एक मैच में ड्रॉप कर दिया, दूसरे में खिलाया, बॉलिंग में एक और दिया, उसमें पिट गया। फिर इस तरीके से प्लेयरों का जो मेन मोटिव होता है वो तोड़ देते हैं। तो मैं बता दूं आपको, प्लेयर बहुत गजब लेवल का है, लेकिन बस वही है कि ओवर देंगे नहीं देंगे उसमें दिक्कत हो जाती है, ठीक है। बट हाँ ये है कि ओपनर प्लेयर है, बैटिंग विकेट है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप ले लेना। चार्ली टियर लेना ही लेना है। उसके बाद बैरिंगटन है, बैरिंगटन भी शानदार प्लेयर है, जैसे वहाँ पे स्कॉट एंगल ब्रेच है ना, सेम काम ये करेगा, बहुत अच्छा प्लेयर है, विकेट नहीं फेंकता है, ठीक है। तो यहाँ पे चारों ही प्लेयर इंपॉर्टेंट है स्मॉल लीग के, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मिचेल लीस्क है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगर स्लो विकेट तो ज़्यादा है नहीं, तो ठीक ठाक प्लेयर रहेगा। जर्विस इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा क्योंकि रिसेंट फॉर्म भी बंदे की गजब लेवल की चल रही है और बैटिंग आने पे बैटिंग से भी पॉइंट देगा और बॉलिंग तो ये करेगा ही करेगा। क्रिस ग्रीव्स की बात करी जाए तो विकेट टेकर बॉलर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम में जरूर आप इनको इंक्लूड करना। मार्क वट की बात करूं तो मार्क वट अगर टीम फर्स्ट बैटिंग करती है स्कॉटलैंड तो कंफर्म टीम में लेना, क्योंकि सेकंड इनिंग में हल्का सा भी अगर प्रेशर हुआ टीम पे, ये बंडल्स में विकेट निकालेगा, हल्का सा भी प्रेशर हुआ तो। और अगर नहीं हुआ तब भी ये एक दो विकेट तो ले ही जाता है। तो मैं सजेस्ट करूंगा आप ले सकते हो, बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद शफियान शरीफ है, फर्स्ट बॉलिंग पे इंपॉर्टेंट होगा। ब्रैडली करी फर्स्ट बॉलिंग पे इंपॉर्टेंट और सेकंड पे भी important. Bradley Currie pure wicket taker bowler है, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो। और बंदे ने रिसेंट मैचेस में देखोगे तीन एक चार पाँच नौ ग्यारह, पिछले चार मैच में ग्यारह विकेट है, इससे बढ़िया क्या लोगे आप, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है दोनों कंडीशंस के अंदर। क्रिस सोल फर्स्ट बॉलिंग में केवल, ठीक है। उसके बाद और भी प्लेयर है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। मैथ्यू क्रॉस में भी खेल ले, लेकिन थोड़े चांस कम मुझे नजर आ रहे हैं। बाकी देखिए जिन्होंने हमारे ऐप हमारे ऐप इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि पूरी IKM फैमिली यहाँ पे गजब लेवल का विनिंग कर रहे हैं, तो अब ऐप का नाम क्या है वो तो आपको नजर आ ही रहा होगा। जिसने लीग इलेवन ऐप को डाउनलोड नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कर लेना। और कल आपके बता दूं एक बढ़िया चीज़ आपके लिए आने वाली है, और वो ये कि IKM फैमिली के लिए कल मोबाइल का गिव अवे भी आने वाला है, ठीक है। तो जिसने डाउनलोड नहीं किया है ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है और बहुत अच्छा ऐप है, स्मॉल लीग के लिए बहुत बेस्ट ऐप है। मेरा खुद का इस मैच में इन्वेस्टमेंट लीग इलेवन पे होगा, तो डाउनलोड कर लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। टीम की बात करते हैं उससे पहले याद दिला दूं, फाइनल टीम टेलीग्राम पे आएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, कमेंट बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, जहां से आपका मन करता हो वहां से ज्वाइन कर सकते हो, कर लेना लेकिन, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारी टीम की। आ, बाकी उम्मीद करता हूँ आपने यार लाइक तो कर दिया होगा। ये बार बार मैं इसलिए दिखाता हूँ ताकि जिन्होंने नहीं किया है वो भी कर दे। वीडियो को लाइक करने से कुछ मिलेगा नहीं मुझे, सच बता रहा हूँ, सिर्फ एक चीज़ मिलेगी, वो है मोटिवेशन की। हाँ यार बंदों को वीडियो पसंद आ रही है तो आगे भी जब, अभी ये कोई ऐसा तो है नहीं कि एक ही मैच के मतलब ये होगा, ये पांच टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज है। अगर आप सपोर्ट दिखाओगे, आप लाइक्स करोगे तो मैं भी बना दूंगा। आप, आपका ही अगर मा-, मामला थोड़ा ठंडा पड़ गया तो मेरी भी हिम्मत नहीं होती है, फिर सिंपल सी बात है भाई। तो ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अगली वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। चलो अभी फिलहाल के लिए मैं डेमो टीम आपको दे देता हूँ। फाइनल तो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, वो टॉस के अकॉर्डिंग बनती है। देखो टीम, यहाँ मैं टीम तो दे रहा हूँ, लेकिन टॉस के अकॉर्डिंग टीम में चेंजेस होते हैं, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। तो अभी के लिए क्या टीम मेरी रहने वाली है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए विकेट कीपिंग की बात की जाए, यहाँ पे मैं अभी के लिए टीयर को ले रहा हूँ जिसका सिलेक्शन रेट सिर्फ एक परसेंट है। स्कॉट एडवर्ड को लूंगा मैं अगर नीदरलैंड बैटिंग करी तो, ठीक है। और मैथ्यू क्रॉस खेलता है तो वो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बैटिंग में आप आओगे तो मुंशी लेविट हमारा ट्रम्प कार्ड प्लेयर है। और रीजन अगर मैं आपको बताऊं तो थोड़ी देर पीछे जाओ और वहां पे देख लेना लेविट क्यों इंपॉर्टेंट और ट्रम्प कार्ड है, ठीक है। उसके बाद मैक्स ओडवार्ड, ब्रेंडन मैकमुलेन पे अब रिस्क लिया जाए या ड्रॉप किया जाए, थोड़ा कंफ्यूजन है, बट मैं ले रहा हूँ क्योंकि ओपनर प्लेयर है, कभी भी बड़ी नहीं खेल सकता है। उसके बाद बैरिंगटन है। उसके बाद आइए आप ऑलराउंडर सेक्शन में, यहाँ पे स्कॉट एंगल ब्रेस्ट, लोगान वैनबिक और बस लीड है। मार्क वर्ट भी इंपॉर्टेंट है। और बॉलिंग में आप आओगे तो ब्रैडली करी को ले लेना और बाकी के प्लेयरों को सीधा ड्रॉप कर देना, ये लो, क्योंकि ये बैटिंग विकेट है थोड़ा, तो बैटिंग विकेट के हिसाब से मैंने टीम बनाई है। ये मेरी ग्यारह प्लेयरों की टीम है स्मॉल लीग की। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करी जाए ना तो कैप्टनसी के लिए मैं आपको बता दूं, वैसे सबसे बेस्ट चॉइस में बस डे लीडे आता है, सबसे बेस्ट चॉइस में आता है, मैं आपको क्लियर कर दूं, बट मेरा थोड़ा अलग होगा, मैं थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ। कैप्टन मेरा साइब्रेंड एंगल ब्रेच और वाइस कैप्टन मेरा बस डे लीडे होगा, ठीक है, वाइस कैप्टन। बाकी ऑप्शंस की बात करूँ, लोगान वैन बीक, बैरिंगटन, मुंशी, ये सारे इनके जो है ना अच्छे खासे वीसी ऑप्शंस अवेलेबल है। आप चाहो तो एक चेंज ये कर सकते हो, थोड़ा रिस्क तो होगा लेकिन कर सकते हो। यहाँ पे मुक मिलेन की जगह पे आप किसी भी बॉलर के साथ जा सकते हो। मैंने लिया हुआ है क्योंकि ये विकेट थोड़ा बैट्समैन के लिए अच्छा है और ओपनर प्लेयर है, ओपनर प्लेयर के पास जो है ना पूरा मौका होता है अच्छी इनिंग खेलने का, और साथ में ये प्लेयर जो है ना बॉलिंग करता है, आप करे ना करे वो बात अलग है, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये बॉलिंग करता है।
और लेविट की जगह पे भी आप किसी को भी ले सकते हो, लेकिन लेविट भी बॉलिंग करता है, लेकिन मान लो लेविट नहीं भी करता है ना तो लेविट तगड़ा हिटर है और फिर साथ में होम ग्राउंड है, टीम में कोई कमी नहीं। हाँ ये जरूर है आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रिप्लेस कर सकते हो, यानी उल्टा कर सकते हो या अपने अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिलहाल मेरी ये डेमो टीम है और बाकी आप फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी तो आप ज्वाइन कर लेना डिस्क्रिप्शन के लिंक से, ठीक है। फिलहाल यही था इस वीडियो में। Thank you दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।